नमस्ते दोस्तों ओम साइराम कैसे हो आप साब आप साब बहुत अच्छे होंगे अपनी घर में सेख होंगे तो आज में शेयर करूंगे कोल्काता की एक फेमा स्टीट फूट हो है एक डेविल या एक चॉप भी आप बोल सकते हूए बहुत यम्मी डेलिसिया से खाने में स्पेशल इविनिंग के टाइम आप चाय के साथ यह खा सकते हो घर में कोई पार्टी गेट टोगेदार हो तो भी आप इसे बना के खा सकते हो तो प्लीज इस रेसिपी को आप घर पे बना के खाईए सब को खिलाईए होप आप सब को अच्छा लगेगा तो चलिए हम करते हैं तो फ्रेंस एक डेवी लिया एक चौप बनाने के लिए मैंने लिया है पाच अंडा पाच अंडे को मैंने उबाल लिया है उबाल इसका चिलका हटा पे साफ कर रखा है और यह है प्याज अद्रक और लेसुन हरी मिर्च का पेस्ट यह हमें चाहिए तीन टेबल अन्डे को लिया है अथा दोनियाप्टा चाप लिया है तीन विट साइस बड़ी आलू को मैंने उबाल लिया है उबाल लेकिन के बाल इसको अच्छे से मेश का लिया है अब सबसे पहले हमें इह एंडे को ना यह थोरा सा चेरा लगा देंगे ईसके अंधर गालीर तार जो वह सापुत अंडे में बनता है और यह बहुत अच्छे विनिंग स्नैक्स है और कोई भी कीकी पार्टी बड़्डे पार्टी में आप इसे स्टैक्टर के हिसाब से भी महमानों को खिला सकते हो यह बहुत ही टेवी सियास होता है खाने में तो मैंने चीरा लगा लिया है अब म मसाला तयार करूंगी डेविल के लिए गयास का फ्लेम हमें मीडियम लो में रखना है और सबसे पहले मैं टेल में डालूंगी चॉप किया हुआ प्यास करना है प्राइशर के हमें प्यास सॉप हो गया है अब मैं इसमें एक करूंगी पीन टेबल स्टून अगरा लेसुन प अब जाए मसाला एठ करूंगी अब तयाज लासन से अरोमा क निकलने लगा है आणे इसमें राइ मसाला एठ करणकी सबस्क्राइब दनिया पावडर एठ करूंगी पावडर 1 teespoon कश्मीरी रेचिली पावडर 1teespoon हल्दी पावडर स्वाधन स्वाधन नमक एठ करण जीरा बूलना है मसालों में थोरा सा पानी आट करूंगी में यह ज्राई हो गया है जैस कफले मैंने लो कर दिया है आप में इसमें आलू को एट कर दूंगी मसालों के साथ अच्छे से इसको मिला देंगे तो फ्रेंज्स देखिए मसाला और आलू अच्छे से मैंने मिला लिया है अब मैं इसमें आट करूंगी शाही करण मसाला और यह चिकेन मसाला हाप की स्पून यह ओप्शनल है बट इसको आट करने से बहुत अच्छा फ्लेबर आते है चॉप में तो अच्छे से इसे फीर से म आलोका मसाला Look I add to my海. तो एक अंडा पर ईसमें मासाला काटाहरा धनी आप गया है Fragen ऩाम अंडए मैं इनकाल क्वेक तीक निख थेंचे मनेंदे किन microwe auf the pot आट यो पर आपका अलू का मैं मैंने ज़रते हिखते है निया अब अब थास्त जब क्षच्च्चे मोज़ा प्रेट क्रेटाय। जबीक्त और प्रेत को प्रेट क्रेंब। आपके पास ब्रेट क्रम ना हो तो आप उसके पदले रास्त जो बिस्कित होता है उसका पाउडर भी आप ले सकते हो सबसे पहले मैं यहां से आलु का मसाला ले लेंगी यह देखेए एक बड़ा सा बॉल की साइज देखिए ऐसी आप इसके अंदर मुझे यह अंडा ऐसे रखे इसको पूरा यालू के मसालों से कवर कर देना है एक में और दिखाती हूँ आपको ऐसे फ्लैट करके उसके अंदर अंडा को रखेंगे फिर उसको पवर कर देंगे आप इसमें चिकन या मटन का कीमा आलू में आट करके भी आप यूज़ कर सकते हो आद्यांडे से भी कर सकते हो इसको अंडे का शेप दे देंगे ओपर थोरा सा हम ऐसे कर देंगे और ऐसे मैं त्यार कर लेती हो सारा एक गिए प्रेंज देखिया सब्स के यह यह आंडे में में आलू को ईसे आप में अ आपको surfing के आा ठीज त्यार कर लिया है चौक या देविल का शेयप मैंने दे दिया है अगर कुछ अफे स् чув अगर आपको भी आपको या जाए तो आप इसे आराम से अलू का पराथा बना सकते हो या कुछ पुरिंगे पूरी को का अब मैं फिर मैं इसको बेट केम में कोट करना हूँगी आप चाहँ तो इससे सिंगल कोट कर सकते हूँ लेकिन मैं डबल कोट करना पसंद करती हूँ मैं डबल कोट करूँगी फिर मैं इसको अंडे में ऐसे टिप करके बैटर में इसको बेट केम में कोट करना हूँगी यह देखिए ऐसे हमें डेविल को त्यार करना है तो मैं सारा ऐसे ही त्यार कर लूँगी तो देखिए सारा एक डेविल मेरा प्यार हो गया है तो अब मैं इसको फ्राइ करूँगी तो तेल मैंने गरम कर लिया है अब मैं डेविल को फ्राइ करूँगी एक डेविल को कराई मेरा शोटा है इसलिए में दो करते हैं करेंगी जैस का ख्लेल में में रखा है मैंने तो डेविल मेरा दोनों साइट से एकडम लाल लाल चाई हो गया है अब मैं इसको पेल से नुकाल दोंगी और टीशू पेपर के उपर इसको रखोंगी केक स्ट्रॉयल एपसर्फ हो जाए बागी के डेविल भी मैं फ्राइ कर लूँगी एक डेविल मैं साथ कर दिया है इसको प्यास के रिंग घरी मीर्च यह है मास्टर्च सॉस इसे कश्ण दी बोलते हैं बिंगल में बहुत फिमा से यह सॉस त्रमिट्र सॉस के साथ खा के आप इंजॉय कर सकते हैं यह बहुत बढ़िया एक स्नैक्स है बहुत टेस्टी होता ह अगर मेरी रैसीप प्रेश ए यक मैंने कार्ट आपको दिखाया यह देखियो अर बहुती कॉर्ड़ा सावाज ह consecut हो कुरकुड़ होता है तो प्लीज यह प्राइक आपट्रीअ करना अगर मेरीशेपी आपको पसंद रहा है तो प्लीज LIKE COMMENT SHARE मैं सस्फिर्क्राइब चानल और प्रेस्ट बेल बटन पर फुटर नोटिपिकाशन थैंक यू